नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज हम आपको Atal Pension Yojana की जो एक Latest update है, यानी कि एक नई खबर जो है उसके बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों आपने हमारे अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाली नई नई वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदे वाली भी हो सकती हैं। दोस्तों हमने अपने चैनल पे पहले भी एक वीडियो बनाई थी जिसमें Atal Pension Yojana के बारे में हमने बताया था आपको, और उसमें आपको बताया था कि उसमें पाँच हज़ार रुपये तक की पेंशन जो है वो सबको मिलेगी। तो बहुत से लोगों का ये सवाल भी था कि किस तरह से मिलेगी पेंशन और मतलब किस तरह से कितने कितने पैसे हमें ऐड करने हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको सारे मैं जवाब दूंगा और साथ ही साथ वो जो नई अपडेट जो हुई है Atal Pension Yojana के लिए, तो उस अपडेट के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो उस अपडेट में क्या है कि अब जो ये पेंशन में जो सबको पाँच हज़ार रुपये जो मिलने थे, अब वो बढ़ाकर दस हज़ार रुपये करने वाले हैं। लेकिन अभी तक इसका ऑफिशियल जो अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, लेकिन इसका जो प्रपोजल है वो चालू हो चुका है। और क्योंकि जो कमेटी है उनको लगता है कि देखिए पाँच हज़ार रुपये की जो पेंशन है वो इस टाइम, मतलब जो अभी साल चल रहा है इसके अंदर अगर वो मिलती है तो तो बहुत अच्छी बात है, वो पाँच हज़ार रुपये तो काफ़ी काम आ सकते हैं। लेकिन आज से बीस पच्चीस साल बाद अगर इन पाँच हज़ार रुपये की आपको पता ही है कि क्या वैल्यू होगी, आज से बीस पच्चीस साल बाद इन पाँच हज़ार रुपये की वैल्यू जो है वो बहुत ही मामूली हो जाएगी। तो इसीलिए कमेटी को लगता है कि इन पाँच हज़ार रुपये की पेंशन को बढ़ाकर दस हज़ार रुपये कर दिया जाए। और जहाँ तक एज लिमिट की बात थी, तो पहले जो पाँच हज़ार वाली योजना में एज लिमिट थी अट्ठारह साल से चालीस साल वाले लोगों के लिए, लेकिन जो दस हज़ार वाली योजना होगी उसको अट्ठारह से पचास साल वाले लोगों के लिए लागू किया जाएगा। तो जिन लोगों ने इस योजना को ले लिया है उन्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो भी दूसरी योजना को इसी के साथ ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यानी कि इसको ही अपने वो दस हज़ार वाली में ट्रांसफ़र कर पाएंगे। लेकिन अभी तक इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट तो नहीं हुआ है, लेकिन आने की बहुत ही जल्दी इसकी संभावना है, क्योंकि इसका प्रपोजल जो है वो शुरू हो चुका है। तो दोस्तों अब बात करते हैं जो पाँच हज़ार वाली पेंशन स्कीम जो मैंने आपको बताई थी Atal Pension Yojana में, उसमें सब पूछ रहे थे कि हमें कितने पैसे जमा करने पड़ेंगे। बहुत से क्वेश्चन कर रहे थे कि कितना पैसा मिलेगा, कि इकट्ठा हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा, या किस हिसाब से हमें पेंशन मिलेगी। तो मैं आपको उन्हीं सवालों के जवाब इस वीडियो में भी देने वाला हूं, तो आप प्लीज़ इसे ध्यान से देखिए। तो देखिए ये एक चार्ट मैंने खोला हुआ है, आप बहुत देर से सोच रहे होंगे कि ये मैं क्या खोल के बैठा हुआ हूँ चार्ट। तो इस चार्ट में आपको सारी चीज़ें मिलेगी, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं आपको अभी इसकी स्क्रीन में आपको दिखाऊंगा, तो आप स्क्रीनशॉट खींचकर उसको पूरी डिटेल में देख सकते हैं। तो सबसे पहले बताते हैं कि किस तरह से आपको यहाँ पर पेमेंट करनी है और किस तरह से आपको पैसे मिलेंगे। ठीक है, अब मान लीजिए, देखिए देखिए पहले सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये पांच इसके अंदर चैम्बर है, यानी कि पांच भागों में इसको बांटा गया है।
मतलब पहला भाग है, अगर आपको हर महीने एक हज़ार की पेंशन चाहिए, यानी अगर आपको हर महीने एक हज़ार रुपये की पेंशन की स्कीम चालू करनी है तो उसके लिए अलग है। अगर आप चाहते हैं कि आपको हर महीने दो हज़ार की पेंशन मिले तो उसके लिए अलग है, हर महीने की तीन हज़ार के लिए अलग, हर महीने चार के लिए अलग, और अगर आप चाहते हैं कि हर महीने आपको पाँच हज़ार रुपये की पेंशन मिले तो उसके लिए अलग यहाँ पर राशि आपको जमा करनी पड़ेगी। तो राशि आपको कितनी जमा करनी पड़ेगी, क्योंकि एक आदमी अट्ठारह साल का है उसको भी पाँच हज़ार रुपये की पेंशन चाहिए और एक आदमी चालीस साल का है उसको भी पाँच हज़ार रुपये की पेंशन चाहिए, तो दोनों को सेम ही अमाउंट तो नहीं भरना पड़ेगा, क्योंकि अट्ठारह साल वाले को ज़्यादा साल तक पैसे जमा करने और उनतालीस चालीस साल वाले को कुछ ही टाइम के लिए। तो यहीं पे कन्फ्यूजन थी लोगों की, वो मैं आपको इसमें बताता हूँ। देखिए, मान लीजिए आपकी उम्र पच्चीस साल है, ठीक है, मान लीजिए आपकी उम्र पच्चीस साल है, तो देखिए ये जो पच्चीस साल का जो लाइन है मैं इसमें आपको दिखाता हूँ। अब पच्चीस साल की उम्र वाले व्यक्ति को अगर वो इस योजना को आज की डेट में लेता है, अगर उसकी पच्चीस साल की उम्र है, तो उसको अगर वो चाहता है कि उसको एक हज़ार रुपये की पेंशन हर महीने मिले साठ साल के बाद, पेंशन जो होती है दोस्तों साठ साल के बाद ही लागू होती है, ये तो आप भी जानते ही होंगे। तो पच्चीस साल की अगर किसी की उम्र है और वो चाहता है कि उसे साठ साल की उम्र के बाद हर हर महीने एक हज़ार रुपये की पेंशन मिले, तो उसे छिहत्तर रुपये छिहत्तर रुपये हर महीने जमा करने होंगे। ये अपने आप ही बैंक में ऑटो डेबिट भी हो जाता है, यानी कि अपने आप भी कटने लग जाता है जब आप इस स्कीम को लेंगे, ठीक है। इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि आपको दो हज़ार रुपये हर महीने मिले तो आपको एक सौ इक्यावन रुपये जमा करने पड़ेंगे। उसी तरह आप चाहते हैं कि तीन हज़ार रुपये मिले तो आपको दो सौ छब्बीस रुपये जमा करने पड़ेंगे। उसी तरह आप चाहते हैं कि चार हज़ार रुपये आपको पेंशन मिले तो आपको तीन सौ एक रुपये हर महीने जमा करना पड़ेगा। और उसी तरह अगर आप चाहते हैं कि आपको हर महीने पाँच हज़ार पेंशन मिले तो आपको तीन सौ छिहत्तर रुपये हर महीने जमा करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इस तरह से आपको देखना है, अपनी एज के हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हैं और अपनी ज़रूरत के हिसाब से कि आपको कितनी जो है पेंशन वो चाहिए साठ साल की उम्र के बाद, तो उस हिसाब से आप यहाँ पर अपना भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि अगर मान लीजिए आपकी तैंतीस साल की उम्र है तो आपको कितना पैसा जमा करना है हर महीने एक हज़ार रुपये की पेंशन के लिए, दो हज़ार के लिए, तीन हज़ार के लिए और पाँच हज़ार रुपये तक के लिए आपको कितना कितना हर महीने जमा करना है। तो इस तरह से आप बड़ी ही आसानी से इस चार्ट के माध्यम से आप पता कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। और सबसे इसकी बड़ी जो बात है वो क्या है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति ने एक हज़ार रुपये की पेंशन स्कीम ले रखी है, ठीक है, तो अगर उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है इस दौरान किसी भी अवस्था में, तो उसके जो नॉमिनी है उसको एक लाख सत्तर हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता के रूप में मदद दी जाएगी। उसी वक्त एक लाख सत्तर हज़ार रुपये उसके नॉमिनी को दे दिए जाएंगे। इसी तरह से अगर किसी ने दो हज़ार रुपये की पेंशन स्कीम ले रखी है तो उसके परिवार वाले या नॉमिनी को तीन लाख चालीस हज़ार रुपये दे दिए जाएंगे।
तीन हज़ार रुपये पेंशन स्कीम वाले किसी व्यक्ति की अगर मृत्यु होती है तो उसकी नॉमिनी को पाँच लाख दस हज़ार रुपये, चार हज़ार रुपये पेंशन स्कीम वाले को छः लाख अस्सी हज़ार रुपये और इसी तरह से अगर पाँच हज़ार रुपये की पेंशन स्कीम किसी ने ले रखी है और उस व्यक्ति की अगर किसी भी अवस्था में मृत्यु हो जाती है इस दौरान, तो उसके नॉमिनी को आठ लाख पचास हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दे दी जाएगी उसी वक्त। ये इसकी बहुत ही एक बड़ी विशेषता है। दोस्तों, जिस तरह से ये पांच स्लैब मैंने आपको यहाँ पर बताए एक हज़ार से लेके पाँच हज़ार तक, तो जो आने वाली जो योजना अब जो अपडेट होने वाली है, जो दस हज़ार जो पेंशन स्कीम अब आने वाली है, जैसे कि मैंने आपको बताया है, तो उसमें दस स्लैब हो जाएंगे। जैसे इसमें एक से पाँच हज़ार तक है तो उसको उसी को बढ़ाकर एक हज़ार से लेकर दस हज़ार तक कर दिया जाएगा। और उसी में जैसे उम्र के हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हैं इस चार्ट के अंदर, तो उसमें भी आगे बढ़ता चला जाएगा और दस हज़ार रुपये की जो पेंशन स्कीम जो लेगा उस व्यक्ति की अगर मान लीजिए मृत्यु हो जाती है किसी भी अवस्था में, तो उसके नॉमिनी को लगभग अट्ठारह से बीस लाख रुपए दे दिए जाएंगे उसी वक्त। तो वो जो है वो ऑफिशियल अनाउंसमेंट अभी आना बाकी है और जैसे ही वो ऑफिशियल अनाउंसमेंट आएगा उसके बारे में हम आपको पूरी डिटेल देंगे। इसका प्रपोजल जो है वो डाल दिया गया है। इसमें जो लिमिट थी पाँच हज़ार रुपये की जो पेंशन लिमिट थी वो अब बढ़ाकर इसको दस हज़ार रुपये कर दिया जाएगा। और जो इसकी एज लिमिट थी जो पहले अट्ठारह साल से चालीस साल तक की उम्र थी, अब उसको भी बढ़ाकर अट्ठारह साल से पचास साल तक के लोगों के लिए कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, जैसे ही इसकी नई नई अपडेट आएगी हमारे पास, हम आपके लिए वीडियो लेकर हाजिर हो जाएंगे। अभी आप इसे आराम से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ताकि आप इसकी जितनी भी पूरी डिटेल है वो आप ध्यान से समझ सकें अपने घर पर। तो ये पूरी डिटेल थी, जो भी लोगों को कन्फ्यूज़न हो रही थी, जो मुझसे सवाल पूछ रहे थे, तो आशा करता हूँ कि उन सवालों को मैंने काफ़ी हद तक सॉल्व करने की जो कोशिश करी थी वो कर दिया गया होगा। और दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन, ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए या आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा भी उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।